आज दिल्ली के दौरे पर सीएम पुष्कर सिंह धामी रहेंगे। दो दिन दिल्ली में पुष्कर सिंह धामी रुकने वाले हैं। तो गृह मंत्री अमित शाह से भी मुलाकात वो करेंगे। केंद्रीय जल शक्ति मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत से भी मुलाकात का कार्यक्रम है। राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार अजीत डोभाल से भी शिष्टाचार भेंट पुष्कर सिंह धामी करने वाले हैं। तो केंद्रीय मंत्री Ajay Bhatt से भी सीएम धामी मिलेंगे। राज्यसभा सांसद anil baluni से भी धामी मुलाकात करेंगे। तो दो दिवसीय दिल्ली दौरे पर उत्तराखंड के सीएम पुष्कर सिंह धामी रहेंगे। उसी को लेकर कई कार्यक्रम यहां पर प्रस्तावित हैं। बता दें कि गृह मंत्री अमित शाह से भी मुलाकात वो करेंगे। तो दिल्ली के दौरे पर सीएम पुष्कर सिंह धामी रहेंगे। दो दिन के दिल्ली दौरे पर पुष्कर सिंह धामी रहेंगे। तो गृह मंत्री अमित शाह से मुलाकात यहां पर पुष्कर सिंह धामी ने की है। जल शक्ति मंत्री गजेंद्र सिंह शेखावत से मुलाकात का उनका कार्यक्रम है। जल शक्ति मंत्री से वो मुलाकात करेंगे। राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार अजीत डोभाल से भी शिष्टाचार भेंट का कार्यक्रम रखा गया है। केंद्रीय मंत्री Ajay Bhatt से भी सीएम धामी ने मुलाकात की है। राज्यसभा सांसद anil baluni से भी पुष्कर सिंह धामी मिले हैं। खबर पर ज्यादा जानकारी के साथ हमारे ब्यूरो चीफ सुरेंद्र ढाका हमारे साथ जुड़ गए हैं। सुरेंद्र, क्या कुछ निकलकर सामने आ रहा है? दो दिवसीय दिल्ली दौरे पर सीएम पुष्कर सिंह धामी हैं, कई नेताओं से मुलाकात उन्होंने की है।
देखिए साहिल, मैं बता दूं आपको, मुख्यमंत्री पुष्कर सिंह धामी कल शाम दिल्ली पहुंचे हैं और उन्होंने लगातार जब वो यहां से निकले थे तब भी उन्होंने कहा था कि वो केंद्रीय मंत्रियों से मुलाकात करेंगे और जो उत्तराखंड में जो परियोजनाएं हैं उनको नए सिरे से शुरू करने के लिए की जो कवायद है में पुष्कर सिंह धामी लगे हैं, उसके लिए जो धन आवंटन की बात वो कर रहे हैं।
जी।
तो जाहिर सी बात है पैसा लाने के लिए दिल्ली गए हैं और लगातार केंद्रीय मंत्रियों से मिलेंगे, तो आप समझ सकते हैं कि जो विकास का मॉडल है उसे पेश करना है पुष्कर सिंह धामी को छह महीने के अंदर। इसी क्रम में वो कल राज्यसभा सांसद हैं anil baluni, उनसे मिले हैं। केंद्रीय राज्य पर्यटन मंत्री हैं Ajay Bhatt, उनसे मुलाकात की है। राष्ट्रीय सुरक्षा सलाहकार हैं Ajit Doval, उनसे मुलाकात की है। और आज सुबह उन्होंने रक्षा मंत्री हैं राजनाथ सिंह, उनसे मुलाकात की है। और जो जखोला में रुद्रप्रयाग में एक केंद्रीय विद्यालय प्रस्तावित है उसको, उसके अवस्थापना के लिए उन्होंने पैसे की उनसे मांग की है। तो जाहिर सी बात है एक विकास का मॉडल पेश करना है, पैसा उसके लिए पैसा, विकास के लिए पैसा चाहिए और यही केंद्र की जो योजनाएं हैं उनको, उनसे पैसा की बात करनी है केंद्रीय मंत्रियों से, तो उसी के सिलसिले में दिल्ली में है।
जी।
और ये दो दिवसीय दौरा है, हो सकता है पुष्कर सिंह धामी आज शाम तक देहरादून लौट आए। लेकिन जाहिर सी बात है, एक चीज समझ लीजिए, पूरा जो चुनाव नजदीक है, 2022 में चुनाव होना है और पुष्कर सिंह धामी बहुत अच्छी तरह जानते हैं, कल जैसे ही प्रदेश अध्यक्ष ने कहा कि हम पुष्कर सिंह धामी के चेहरे पर चुनाव लड़ेंगे, तो उस, उनके ऊपर जिम्मेदारी चार गुना बढ़ जाती है इस बात को लेकर कि उन्हें पार्टी को जो 2017 की जो जीत है उससे आगे ले, ले जाना है। और जिस तरह भारतीय जनता पार्टी एक नारा देने जा रही है इस बार साठ पार, तो उसको भी अमली जामा पहनाना पुष्कर सिंह धामी की जिम्मेदारी होगी। साहिल
जी सुरेंद्र, वहीं अगर बात की जाए जिस तरीके से विधानसभा चुनाव भी नजदीक हैं और उसको लेकर भी लगातार भारतीय जनता पार्टी की तैयारियां यहां पर देखने को मिल रही हैं, और कोरोना की स्थिति को लेकर अगर बात की जाए तो उत्तराखंड में काफी ज्यादा बीच में स्थितियां खराब हो गई थी, जिसको लेकर कई सारे प्रयत्न सीएम पुष्कर सिंह धामी की तरफ से भी किए गए। लगातार देखने को मिल रहा है कि कई सारे नियमों में भी बदलाव किया गया है, अब स्थितियां सामान्य होती हुई नजर आ रही हैं और उसके लिहाज से भी कई ऐसी व्यवस्थाएं हैं स्वास्थ्य संबंधी जिनको लेकर भी पुष्कर सिंह धामी यहां पर प्रयत्नरत नजर आए थे। उसको लेकर भी क्या किसी तरह की कोई चर्चा यहां पर केंद्र से वो करने वाले हैं?
देखिए, केंद्रीय स्वास्थ्य मंत्री से अगर वो मुलाकात करेंगे तो जाहिर सी बात है जो स्वास्थ्य विभाग, स्वास्थ्य की भी दिक्कतें हैं उत्तराखंड में, पहाड़ी इलाकों में स्वास्थ्य व्यवस्थाएं चरमराई हुई हैं, उनको लेकर भी बात करेंगे और उनके लिए धन आवंटन की बात जरूर होगी।
हम्म हम्म हम्म
क्योंकि अगर उत्तराखंड में पैसे का अभाव है, जो सरकारी घाटा है वो लगातार बढ़ रहा है, लगभग लगातार जो घाटा बढ़ रहा है उसको पाटने की भी जिम्मेदारी पुष्कर सिंह धामी की है।
जी।
यदि केंद्र की केंद्र की योजनाओं में पैसा नहीं ला पाएंगे तो जाहिर सी बात है उत्तराखंड में विकास नहीं हो पाएगा, क्योंकि प्रदेश पहले ही घाटे की स्थिति में चल रहा है।
जी।
ऐसे में स्वास्थ्य सेवाएं अपनी पूरी तरह जर्जर हैं, पूरी तरह खराब हैं उत्तराखंड के पहाड़ी इलाकों में, तो उनको संवारना भी पुष्कर सिंह धामी की जिम्मेदारी होगी। 2022 में जो विधानसभा चुनाव है उसमें जाना है तो एक स्वा, बेहतर स्वास्थ्य व्यवस्थाओं का विकल्प उत्तराखंड के पहाड़ी जिलों में देना होगा। जो सीएससी है, पीएससी है, लगातार खराब स्थिति में है, तो उनको लेकर, डॉक्टर्स को लेकर, दवाइयों को लेकर, तमाम तरह का जो इंफ्रास्ट्रक्चर है उसको लेकर पुष्कर सिंह धामी को ये सब रोड मैप अभी से तैयार करना होगा, उस पर काम करना होगा और उसको अमली जामा पहनाना होगा, ताकि जल्द से जल्द जो एक मैसेज है वो पब्लिक में जाए और 2022 का रण वो फतेह कर पाए, जिसकी वो लगातार बात कह रहे हैं।
जी।
साहिल
वहीं सुरेंद्र, अगर बात की जाए चुनाव के मद्देनजर जिस तरीके से लगातार देखने को मिल रहा है कि काफी कम समय बचा है अब विधानसभा चुनाव को लेकर, और पुष्कर सिंह धामी के लिए एक बड़ी चुनौती है भारतीय जनता पार्टी की जो खोई हुई जमीन है उसको वापस आ, आ, हासिल करना। जिस तरीके से लोगों में बीच में कुछ गलत संदेश भी चले गए, सीएमओ की नियुक्ति यहां पर जिस तरीके से हुई उसको लेकर भी, साथ ही साथ अगर बात की जाए तो कई जगहों पर जो लोग थे वो नाराज भी नजर आए भारतीय जनता पार्टी से, और आम आदमी पार्टी एक तीसरा विकल्प बनकर जो उभरी है, एक बड़ी चुनौती यहां पर भारतीय जनता पार्टी के लिए है, उससे उभरने के लिए किस तरीके के रास्तों की यहां पर आ, आ, खोज की जा रही है और गृह मंत्री अमित शाह से भी उन्होंने मुलाकात करी है, तो इसका कितना फायदा पहुंचने की उम्मीद है?
देखिए साहिल, समझना होगा पुष्कर सिंह धामी के पास समय का बहुत अभाव है। चार साल से ज्यादा मुख्यमंत्री त्रिवेंद्र सिंह रावत रहे हैं। सबसे लंबा कार्यकाल अगर किसी भारतीय जनता पार्टी के मुख्यमंत्री का उत्तराखंड में है तो वो त्रिवेंद्र सिंह रावत है। उसके बाद एकदम उन्हें हटाया जाता है और तीरथ सिंह रावत को मात्र सौ से सौ लगभग सौ दिनों के लिए कमान दी जाती है।
जी। हम्म।
तीन मुख्यमंत्री बदलना एक गलत मैसेज उत्तराखंड की जनता में है। उसके बाद उसे संवारना, एक युवा मुख्यमंत्री को साधना और उसके बाद आप देखिए कि कुमाऊं को तरजीह देना, आज तक कुमाऊं को बहुत तरजीह उतनी नहीं मिली है जितनी भारतीय जनता पार्टी के इस मुख्यमंत्री बनने के बाद मिली, जो पुष्कर सिंह धामी बने हैं।
हम्म। जी।
और अब जो जेपी नड्डा का दौरा होना है, भारतीय जनता पार्टी के राष्ट्रीय अध्यक्ष हैं, उनका दौरा भी दो दिवसीय दौरा कुमाऊं में रखा गया है। तो जाहिर सी बात है पार्टी ने सर्वे किया है और वो जानते हैं कि कुमाऊं में स्थिति खराब है और तराई के इलाकों में स्थिति बहुत खराब है भारतीय जनता पार्टी की, जो किसान आंदोलन चल रहा है, तो उसी को साधने की तैयारी में भारतीय जनता पार्टी का केंद्रीय नेतृत्व, पुष्कर सिंह धामी और प्रदेश का संगठन तीनों जुड़े हैं। और आपने पूछा था कि आम आदमी पार्टी जो विकल्प बनकर उभरी है, जाहिर सी बात है आम आदमी पार्टी ने जिस तरह दो बार दिल्ली में दस्तक दी है, दो बार मुख्यमंत्री बने हैं और प्रचंड बहुमत की सरकार दिल्ली में चल रही है, दिल्ली का एक मॉडल वो उत्तराखंड में लेकर आना चाहते हैं, युवाओं को लगातार जोड़ रहे हैं और जो यूथ है उसका आकर्षण भी एक तरह जिनको मौका नहीं मिल रहा है दोनों पार्टियों में, क्योंकि जो पुराने और दिग्गज नेता हैं वो दोनों पार्टियों में जमे बैठे हैं।
हम्म।
ऐसे में जो युवा है, जो यूथ निकल कर आता है, उसे पार्टियों में उतना प्रतिनिधित्व नहीं मिल पा रहा है जितना मिलना चाहिए। तो एक वजह यह है कि उत्तराखंड में आम आदमी पार्टी बहुत तेजी के साथ बढ़ रही है और कितना इंपैक्ट जाएगा ये तो चुनाव और वोट के बाद पता चलेगा। लेकिन फिलहाल जिस तरह आम आदमी ने पार्टी ने दस्तक दी है और जो फ्री बिजली की घोषणा की है, उससे कहीं ना कहीं आप एक अंदाजा जरूर लगा सकते हैं कि उसने दोनों पार्टियों की जो बेचैनी है उसको बढ़ा दिया है।
हम्म।
साहिल।
जी चलिए सुरेंद्र, आप बने रहिए हमारे साथ, आगे भी आपसे हम जानकारियां लेते रहेंगे।
खबरों के निष्पक्ष विश्लेषण के लिए सब्सक्राइब करें Jantantra TV and press the bell icon. Never miss any update.